फ्रेंड्स, मैं मुकेश कुमार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज पॉलिटी का टेस्ट नंबर चार लेकर आए हैं और इसमें टोटल आपको 50 क्वेश्चन कराया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पॉलिटी का टेस्ट नंबर चार। और अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो डालूं वो आप तक पहुंच जाए, आप उसको आसानी पूर्वक से देख सके, ठीक है, और अपनी तैयारी को पूर्ण कर सके। और अगर आपको रिजल्ट लेना है तो आप वीडियो को लगातार देखते रहिए और जो आपका टेस्ट अगर नहीं देख पाए हैं, जो छूट गया है, उसको आप प्ले लिस्ट में जा कर के वहाँ सारा वीडियो पड़ा हुआ है तो आप उसको देख सकते हैं। अगर आप सी टेट की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको सी टेट की तैयारी फरवरी से कराया जाएगा, तो आप इसीलिए अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आराम से सी टेट की तैयारी करें और आप सी टेट पास कर जाएं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का ये पहला क्वेश्चन टेस्ट नंबर चार का कि सौर ऊर्जा कौन सा संसाधन है। सौर ऊर्जा कैसा संसाधन है? मानवकृत है, पुनः पूर्ति योग्य है, अजैव है या अचक्रीय है? तो क्या हो जाएगा सौर ऊर्जा पुनः पूर्ति योग्य संसाधन है। आपको संसाधन से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन तो फिक्स है, आपको आएगा ही आएगा। और सौर ऊर्जा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सौर ऊर्जा याद रखिएगा कैसा है, इसको नवीनी नवी नवीकरण भी कहा जाता है ना, नवीकरण संसाधन भी इसको कहते हैं, क्योंकि बार बार इसको हम क्या कर सकते हैं, नया कर सकते हैं, ठीक है। और इसको पुनः पूर्ति योग्य भी कह सकते हैं, क्योंकि इसको बार बार हम पुनः पूर्ति कर सकते हैं, है ना, अपने लिए। चलिए दूसरा दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं कि सामाजिक विभाजनों को संभालने के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन लोकतांत्रिक व्यवस्था पर लागू नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन, ऑप्शन देखिए कि लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिद्वंदिता के कारण सामाजिक विभाजनों की छाया राजनीति पर भी पड़ती है। दूसरा नंबर ऑप्शन है लोकतंत्र में विभिन्न समुदायों के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अपनी शिकायतें जाहिर करना संभव है। तीसरा है कि लोकतंत्र सामाजिक विभाजनों को हल करने का सबसे अच्छा तरीका है। या डी नंबर ऑप्शन, लोकतंत्र सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज के विखंडन की ओर ले जाता है। तो क्वेश्चन में क्या था, नहीं लगा हुआ है ना, नहीं को ध्यान देना है। तो क्या हो जाएगा, दो का डी नंबर हमारा आंसर हो जाएगा, सॉरी दो नंबर डी नंबर आंसर हो जाएगा। यानी लोकतंत्र सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज में विखंडन की ओर ले जाता है, ये क्या है, ये गलत है, बाकी सब सही है। तो यही नहीं पूछ रहा था ना, गलत वाला कौन है ये पूछ रहा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तीन नंबर क्वेश्चन हमारा कि निम्न कथनों पर विचार करें, कौन से कथन सही है। जहां सामाजिक अंतर एवं दूसरे से टकराते हैं, जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है। बी नंबर है यह संभव है कि एक व्यक्ति की कई पहचान हो। सी नंबर ऑप्शन है सिर्फ भारत जैसे बड़े देशों में ही सामाजिक विभाजन होते हैं, या डी नंबर ऑप्शन है ए और बी दोनों। तो क्या हो जाएगा तीन का, तीन का हो जाएगा डी नंबर, यानी ए और बी दोनों सही है। ठीक है, यानी जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है, बिल्कुल सही है। और यह संभव है कि एक व्यक्ति की कई पहचान हो सकती है, ठीक है, ये भी संभव है। तो क्या हो जाएगा, दोनों सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर कि ए निम्न व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे। रंग भेद के विरोधी कौन नहीं थे? तो रंग भेद आंदोलन कहाँ हुआ था? ये दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। तो कौन कौन थे? किंग मार्टिन लूथर रंग विरोधी थे, महात्मा गांधी भी रंग विरोधी थे, क्या है टॉमी स्मिथ एवं जॉन कार्लेस ये भी रंग विरोधी थे, लेकिन जो जेड गुडी थे ये रंग विरोधी नहीं थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नहीं वाला क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर यानी जेड गुडी। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फाइव नंबर कि भारत में कहाँ कहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है? लोकसभा, विधानसभा, मंत्रिमंडल या पंचायती राज व्यवस्था। तो क्या हो जाएगा इसका? डी नंबर पंचायती राज व्यवस्था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स नंबर की मिलान करने वाला है, है ना। पाकिस्तान कैसा राष्ट्र है? तो पाकिस्तान इस्लामिक है, है ना। हिंदुस्तान कैसा है? तो धर्मनिरपेक्ष। और इंग्लैंड कैसा है? प्रोस्टेट। तो ए का मिल गया दो से, तो ए का दो किस में है? सी में है। तो आंसर इसका क्या हो गया? सी, और बी का एक और सी का तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि संघ राज्य की विशेषता नहीं है। संघ राज्य की कौन सी विशेषता नहीं है? लिखित संविधान, शक्तियों का विभाजन, इसको थोड़ा और छोटा कर ले, शक्तियों का विभाजन, दूसरी एकहरी शासन व्यवस्था, या डी नंबर है सर्वोच्च न्यायपालिका। तो संघ राज्य की कौन सी विशेषता नहीं है? तो सात का हो जाएगा सी नंबर इकहरी शासन व्यवस्था। लिखित संविधान तो भारत का है, शक्तियों का विभाजन भी है और सर्वोच्च न्यायालय भी यहाँ है। ठीक है, लेकिन यहाँ कैसी शासन व्यवस्था है? दोहरी शासन व्यवस्था है। ठीक है, केंद्र का अलग है, राज्य का अलग है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन की संघ का उदाहरण है। संघ का उदाहरण है अमेरिका में, चीन, ब्रिटेन या कोई नहीं। तो अमेरिका कैसा है? संघात्मक है, ठीक ना, है ना, अमेरिका संघ सरकार का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन नंबर की ताड़ी विद्रोह आंदोलन किस प्रांत में शुरू किया गया था, यानी किस राज्य में हुआ था ताड़ी ताड़ी विरोधी आंदोलन?
बिहार, यूपी, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। तो नौ का हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी आंध्र प्रदेश में हुआ था ताड़ी विरोधी आंदोलन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइन नंबर कि नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? ठीक है, तो नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? एमपी से निकलती है और ये महाराष्ट्र, गुजरात भी होते हुए बहती है, तो ये तीनों राज्यों से संबंधित है, एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात। इसका आंसर क्या हो गया? डी नंबर। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ग्यारह नंबर की श्रीलंका कब आज़ाद हुआ? श्रीलंका को आज़ादी कब मिली? उन्नीस सौ सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास या पचास? तो क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ अड़तालीस में श्रीलंका को आज़ादी मिली थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बारह नंबर की सूचना के अधिकार संबंधी कानून कब बना? सूचना का अधिकार है ना, राइट टू इंफॉर्मेशन कब लागू, कब बना? 2004, 5, 6 या 7? तो क्या हो जाएगा बारह का बी नंबर, यानी 2005 ईस्वी में कानून ये बना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर कि भारत लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जन आक्रोश किस दशक से प्रारंभ हुआ था? है ना, भारत में लोकतंत्र में सत्ता के विरुद्ध जनता का आक्रोश किस दशक में प्रारंभ हुआ? साठ, सत्तर, अस्सी या नब्बे? तो उन्नीस सौ सत्तर के दशक में आरंभ हुआ था, है ना, और उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार भी बनी थी। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा चौदह नंबर कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन मोरारजी देसाई, नीतीश कुमार, इंदिरा गांधी या जयप्रकाश नारायण। तो चौदह का हो जाएगा आपका जयप्रकाश नारायण जी किए थे संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर कि बोलीविया में जनसंघर्ष के मुख्य कारण थे। मुख्य कारण क्या थे? पानी की कीमत में वृद्धि हो गई थी, खाद्यान्न में कमी में वृद्धि, या पेट्रोल की कीमत में वृद्धि, या दवाओं के कीमत में वृद्धि। तो क्या हो जाएगा पंद्रह का ए नंबर, यानी पानी की कीमत में वृद्धि होने से बोलीविया में जनसंघर्ष हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सोलह नंबर। सोलह क्वेश्चन है कि निम्न में कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे? कौन थे? मोरारजी देसाई, जयप्रकाश नारायण, महेंद्र सिंह टिकैत या चौधरी चरण सिंह। भारतीय किसान यूनियन के नेता कौन थे? तो ये चौधरी चरण सिंह है ना, चौधरी से याद रखिएगा, किसान चौधरी, ठीक है, चौधरी चरण सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर कि भारत में हुए 1977 में आम चुनाव में किस पार्टी को बहुमत मिली थी? ये भी बताए थे ना, Congress party, Janata party, communist party या इनमें से कोई नहीं। तो सत्रह का हो जाएगा बी नंबर, यानी जनता पार्टी जनता पार्टी 1977 में आम चुनाव में को जीती थी, है ना, बहुमत मिला था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर अठारह नंबर क्वेश्चन है कि राजनीतिक दल का आशय है, राजनीतिक दल का किससे आशय है? अफसरों के समूह से, सेनाओं के समूह से, या व्यक्तियों के समूह से, या किसानों के समूह से। तो अठारह का क्या हो जाएगा आपका? सी नंबर, यानी व्यक्तियों के समूह से संबंधित है राजनीतिक दल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उन्नीस नंबर की किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? देखिए फिर नहीं क्वेश्चन आ गया, किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश या ब्रिटेन। तो ब्रिटेन में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा डी नंबर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बीस नंबर की गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है? गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है? एक दलीय, द्विदलीय या बहुदलीय या इनमें से कोई नहीं। तो बीस का हो जाएगा बहुदलीय व्यवस्था होता है गठबंधन की सरकार बनाने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दल बदल कानून किस पर लागू होता है? दल बदल कानून किस पर लागू होता है? सांसदों और विधायकों पर, राष्ट्रपति पर, उपराष्ट्रपति पर या इनमें से सभी। तो क्या हो जाएगा? दल बदल कानून किस पर होगा? ए नंबर यानी सांसदों और विधायकों विधायकों पर लागू होता है दल बदल कानून, ठीक है। और ये दसवीं अनुसूची में है दल बदल, है ना, याद रखिएगा। और इसको कब जोड़ा गया था? तो उन्नीस सौ पचासी में जोड़ा गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बाईस नंबर की राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? राजनीतिक दल की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? ब्रिटेन, भारत, फ्रांस या यूएसए। तो क्या हो जाएगा आपका? ब्रिटेन में ये सबसे पहले नींव पड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर की जनता दल पार्टी का गठन कब हुआ? यहाँ यूनाइटेड नहीं, यहाँ सेकुलर कर लीजिएगा, ठीक है। जनता दल यूनाइटेड के जगह पे क्या कर लीजिएगा दोस्तों? सेकुलर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। तो अगर जनता दल यूनाइटेड रहेगा तो आपका आंसर हो जाएगा 2003, ठीक है, जनता दल यूनाइटेड 2003। अगर सेक्युलर रहेगा तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है, आंसर नंबर बी। तो यूनाइटेड के जगह पे सेकुलर लिख लीजिएगा, ठीक है, सेक्युलर। तो इसका आंसर होगा बी नंबर, यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका गठन हुआ था। और जनता दल यूनाइटेड का कब हुआ था? तो 2003 में, ठीक है, जो 2003 इसमें ऑप्शन में नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
निम्न में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? राष्ट्रीय दल कौन नहीं है? राष्ट्रीय जनता दल, बहुजन समाज पार्टी, लोक जनशक्ति पार्टी या भारतीय जनता दल। तो इसमें सी नंबर जो आंसर है लोक जनशक्ति पार्टी है ना, ये अभी राष्ट्रीय दल नहीं है, ये क्षेत्रीय दल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर कि कौन सा उद्देश्य प्रायः सभी राजनीतिक दलों का होता है? तो क्या होता है सबका उद्देश्य? सत्ता प्राप्त करना, सरकारी पदों को प्राप्त करना, चुनाव लड़ना। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? ए नंबर, यानी सत्ता प्राप्त करना सभी का ये क्या होता है, अ, मतलब उद्देश्य होता है, तभी तो वो चुनाव लड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर कि लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करती है? नागरिकों की उदासीनता पर, नागरिकों की गैर कानूनी कार्रवाई पर, नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर या नागरिकों द्वारा अपनी जाति के हितों की रक्षा पर, नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर। तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का सी नंबर, यानी नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर यह निर्भर करती है लोकतंत्र की सफलता, यानी लोकतंत्र कितना सफल है ये निर्भर करता है नागरिक वहाँ पे किस प्रकार अपना विवेकपूर्ण सहभागिता निभाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर कि पंद्रहवीं लोकसभा चुनाव से पूर्व लोकसभा में महिलाओं की भागीदारी कितनी थी, कितनी परसेंट थी? तो लगभग दस परसेंट था, है ना, दस परसेंट भागीदारी थी, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी एट नंबर की क्षेत्रवाद, क्षेत्रवाद की भावना एक कुपरिणाम है। किसका कुपरिणाम है? तो अपने क्षेत्र से लगाव, राष्ट्रहित, राष्ट्रीय एकता या अलगाववाद। तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट का डी नंबर, यानी क्षेत्रवाद की भावना जो है अलगाववाद का एक कुपरिणाम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम उनतीस नंबर, नए विश्व सर्वेक्षण के आधार पर भारतवर्ष में मतदाताओं की संख्या कितनी है, है ना? मतदाताओं की संख्या लगभग कितनी है? नब्बे करोड़, इकहत्तर करोड़, पचहत्तर करोड़ या पंचानवे करोड़। तो क्या हो जाएगा? इकहत्तर करोड़ लगभग अभी मतदाताओं की संख्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी नंबर। थर्टी नंबर आपका क्वेश्चन है कि वर्तमान में नेपाल में कैसी शासन व्यवस्था है? लोकतंत्रात्मक है, राजतंत्र है या दोनों है या कोई नहीं? तो नेपाल में कैसी है? लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है। <coughs> और ये शासन व्यवस्था कब से लागू हुई है? तो दो हज़ार आठ से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम थर्टी वन भारतीय राजनीति में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की मांग की गई है? तैंतीस परसेंट, पचास परसेंट, पंद्रह परसेंट या तीस परसेंट। तो क्या हो जाएगा? ए नंबर यानी तैंतीस परसेंट आरक्षण देने की व्यवस्था की गई है, लेकिन कोई कोई राज्य में पचास परसेंट भी है, जैसे कि बिहार, ठीक है, और भी राज्य हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि योजना आयोग का गठन कब हुआ था? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ पचास, पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन या पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास। तो क्या हो जाएगा आंसर आपका? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को भारत में योजना आयोग का गठन हुआ था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया बत्तीस का? ए नंबर। देखिए ए और डी दोनों एक ही हो गया है ना, डी में भी पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास है और ए में भी पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, तो आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, है ना। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास डेट याद रखिएगा, योजना आयोग का गठन हुआ था इसको। और चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि योजना आयोग को कब खत्म किया गया, यानी कब समाप्त इसको किया गया? तो 10 अगस्त 2014 या 11 अगस्त 2014, 13 अगस्त 2014 या 14 अगस्त 2014। तो 33 का क्या हो जाएगा आपका? सी नंबर, यानी 13 अगस्त 2014 को इसको समाप्त किया गया। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नीति आयोग कब लागू किया गया, ठीक है। योजना आयोग को समाप्त करके क्या लाया गया था? नीति आयोग लाया गया था। और इसको कब लागू किया गया? तो 2 अक्टूबर 2015, 1 जनवरी 2015, 2 अक्टूबर 2014 या 2 जनवरी 2015। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग को लागू किया गया था योजना आयोग के जगह पे। और इसके प्रमुख मतलब अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, है ना, एक लाइक कर दीजिएगा। और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, ताकि जो भी वीडियो डाले वो आप तक पहुंच जाए आसानी से और आप उसको देख सके और आपकी तैयारी पूर्ण हो सके और आप एग्जाम में पास हो जाए, ठीक है। यही कामना है हमारी। और चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नीति आयोग कब लागू हो गया। क्वेश्चन 35 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय लोकतंत्र कैसा लोकतंत्र है, ठीक है, कैसा लोकतंत्र है? प्रतिनिध्यात्मक, एकात्मक या दोनों या कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा 35 का ये नंबर, यानी प्रतिनिध्यात्मक लोकतंत्र है हमारा लोकतंत्र, ठीक है, भारत का लोकतंत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी के लिए कितना जमानत राशि निर्धारित की गई है? तो राष्ट्रपति के लिए जमानत राशि कितनी निर्धारित की गई है? तो पंद्रह हजार रुपया निर्धारित किया गया है, याद रखिएगा, ठीक है, पंद्रह हजार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है? तो तीनों सेनाओं का तो आपको प्रमुख पता होगा, राष्ट्रपति होते हैं, थल सेना, जल सेना और वायु सेना, तीनों का राष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल या प्रधानमंत्री? तो क्या हो जाएगा? उपराष्ट्रपति जो होते हैं राज्यसभा के सभापति होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है आपका कि भारतीय संविधान में किसका उल्लेख नहीं है? भारतीय संविधान में किसका उल्लेख नहीं है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री या राज्यपाल? तो उप प्रधानमंत्री का कोई भी उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं है, ये अपनी इच्छा अनुसार रखा जाता है। उप प्रधानमंत्री और प्रधान प्रधानमंत्री का तो है, लेकिन उप प्रधानमंत्री का नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, फोर्टी नंबर की राज्यसभा के कार्यवाही चलाने के लिए कितने सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य है? कितने सदस्य की उपस्थिति अनिवार्य है? एक बटा छः, एक बटा चार, एक बटा पंद्रह या एक बटा दस? तो क्या हो जाएगा आपका आंसर? डी नंबर, यानी एक बटा दस सदस्यों की उपस्थिति अनिवार्य है, यानी जितने सदस्य टोटल हैं उसका दसवां भाग, ठीक है, उसका दसवां भाग उपस्थित होना चाहिए। अगर सौ टोटल सदस्य सौ है तो कितना होना चाहिए? दस उपस्थित होना चाहिए, तभी कार्यवाही चलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि राष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए कितने दिन पहले सूचना दी जाती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत आसान भी है, बहुत बार एग्जाम में आते रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को सूचना दी जाती है महाभियोग लगाने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपका फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि निर्वाचन सॉरी लोकसभा में निर्वाचित अधिकतम सदस्यों की संख्या, लोकसभा में निर्वाचित कहा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, निर्वाचित अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो पाँच सौ पचास अधिकतम निर्वाचित होती है। और ऐसे अधिकतम कितना होता है, क्योंकि दो इसमें मनोनीत किया जाता है, तो कितने हो जाएगा? पाँच सौ बावन। अधिकतम टोटल कितना हो गया? पाँच सौ बावन, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन कि लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो पाँच सौ बावन, अभी आपको बताए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो राज्यसभा में जो अधिकतम होता है दो सौ पचास होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी फाइव की राज्यसभा में वर्तमान निर्वाचित सदस्यों की कितना संख्या कितनी है? वर्तमान क्या कह रहा है? निर्वाचित सदस्यों की संख्या। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? बारह। तो वर्तमान में है दो सौ पैंतालीस, इसमें से बारह आप अगर माइनस कर देते हैं तो कितना बचेगा? दो सौ तैंतीस। तो आपका आंसर हो गया दो सौ तैंतीस, यानी बी नंबर आंसर आप सही है कि वर्तमान निर्वाचित सदस्यों की संख्या दो सौ तैंतीस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम 46 नंबर की दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? दोनों सदन की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष जी करते हैं और बुलाते कौन है? तो राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, 47 नंबर क्वेश्चन आपका कि संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है? संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है? अभी बताया आपको, राष्ट्रपति जी संयुक्त बैठक बुला सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 48 नंबर की लोकसभा और विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या को कब तक बढ़ाया या घटाया नहीं जा सकता है? तो ऑप्शन है आपका 2025, 22, 26 या 28। तो क्या हो जाएगा आपका आंसर? सी नंबर, यानी 2026 तक इसको न बढ़ाया जा सकता है और न घटाया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 49 नंबर। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा हो, ठीक है। और अगर आप सीटेट की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, तो फरवरी के बाद आपको सीटेट की तैयारी कराई जाएगी, सॉरी जनवरी के बाद, फरवरी नहीं, जैसे ही स्टेट ख़त्म होगा तो आपका सीटेट का तैयारी शुरू हो जाएगा। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं आगे हमारे साथ, ठीक है, अपने चैनल के साथ, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि उसका जो भी तैयारी होगा, जो भी वीडियो आएगा वो आप तक पहुंच जाएगा, आप उसको आसानी से देख पाइएगा, ठीक है, और आप आराम से तैयारी कीजिएगा, ठीक है। तो देखते हैं हम 49 नंबर क्वेश्चन आपका कि विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो विधान परिषद में राज्यपाल के द्वारा एक बटा छः सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, याद रखिएगा, एक बटा छः सदस्य को। चलिए अगला क्वेश्चन आपको देखते हैं 50 नंबर कि राज्यपाल द्वारा विधानसभा में कितने सदस्यों की नियुक्ति किया जाता है? राज्यपाल द्वारा कहाँ कह रहा है? तो विधानसभा में, तो मात्र एक सदस्य को मनोनीत किया जाता है, ठीक है। ये भी आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन था। तो चलिए आज आपका टेस्ट नंबर चार 50 क्वेश्चन पूरा होता है और आपसे फिर मिलते हैं कल दूसरे टेस्ट में। तब तक के लिए आप लोग तैयारी करते रहिए और आप सभी को अभी से ही बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।